Welcome to Pure Cooking. इस वीडियो में मैं Hyderabadi breakfast recipes Monday to Saturday की सीरीज़ लेके आई हूँ। मेरी breakfast recipes आपको बहुत अच्छी लगती हैं तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये सारे रेसिपीज़ बहुत ही जल्दी बनकर तैयार होने वाले हैं, 10 से 15 मिनट में, और बहुत ही टेस्टी हैं। तो सबसे पहले हम ये फ्राइड भिंडी बनाएंगे, यानी bhendi fry. इसके लिए मैंने कढ़ाई में हाफ कप Oil गरम कर लिया है। इसमें ऐड करेंगे 500 ग्राम कटी हुई भिंडी। भिंडी को आप धो के अच्छे से सुखा लें, उसके बाद में इस तरह से कट कर लें। अब इसको अच्छे से बनाने की टिप ये है कि आप इसको बड़े से बर्तन में बनाएं और इसको ढकना नहीं है। अगर आप इसको ढकेंगे तो फिर भिंडी अपना पानी रिलीज़ कर देगी और सौगी बनेगी, बिल्कुल टूट सी जाएगी। तो इस तरह से खुले बर्तन में पकाइए और थोड़ी थोड़ी देर से इसको आप इस तरह से हिला दीजिए, तो फिर इसी तरह से आपकी भिंडी तैयार हो जाएगी, इसी से सॉफ्ट हो जाएगी। देखिए अब इसके अंदर लेस भी बिल्कुल बाकी नहीं है और ये अच्छे से पक भी गई है। तो अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो टेस्ट के हिसाब से नमक ऐड करेंगे, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और 2 टीस्पून Red Chilli Powder. इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और बस 3 से 4 मिनट के लिए इसको पका लेंगे। तो बहुत ही मज़ेदार bhendi fry बनकर तैयार है। बच्चों को नाश्ते में ये रोटी के साथ बहुत अच्छी लगती है, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए कितनी अच्छी भिंडी बनी है, एक भी भिंडी आपको इसमें टूटी हुई नहीं लगेगी। तो मेरे टिप्स को फॉलो करके बनाइए। तो फर्स्ट रेसिपी हमारी तैयार है। चलिए हम नेक्स्ट रेसिपी बना लेंगे, जो कि है aloo baigan fry. और ये रेसिपी भी बस 10 से 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने पैन में हाफ कप Oil गरम किया है। इसमें ऐड करेंगे एक मीडियम साइज़ की Onion और इसको अच्छे से फ्राई करेंगे। अब देखिए Onion के जो टिप्स हैं वो लाल होने लगे हैं। तो अब हम इसमें ग्रीन चिलीज ऐड करेंगे 3 से 4, जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे 1.5 टीस्पून और टेस्ट के हिसाब से नमक, और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे 2 मीडियम साइज़ के आलू, जिसे मैंने इस तरह से बारीक बारीक कट कर लिया है ताकि ये अच्छे से फ्राई हो जाएं, क्योंकि हमें इसको भुना हुआ बनाना है, बॉइल्ड नहीं। तो इस तरह से हम इसको हिला लेंगे पहले। अब देखिए जैसे ही ये थोड़ा सा आलू पकने लगे हैं, इसमें ऐड करेंगे 1/3 टीस्पून हल्दी पाउडर और इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे बैंगन, जो कि है 300 ग्राम, और इसको भी मैंने बिल्कुल पतला पतला सा स्लाइस किया है ताकि ये जल्दी से फ्राई हो जाए। अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और ढक देंगे। ढकने से क्या होगा कि बैंगन का थोड़ा सा पानी रिलीज़ होगा और आलू और बैंगन सॉफ्ट हो जाएंगे। पहले आप इसमें मिर्ची नहीं डालिए, नहीं तो फिर ये जलने लगेगा और आपको पानी डालना पड़ेगा। इस तरह से आप ढक के पका लीजिए। तो ये देखिए अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं बैंगन और आलू। लास्ट में हम इसे ऐड करेंगे 2 टीस्पून Red Chilli Powder, क्योंकि आलू और बैंगन दोनों फीके होते हैं तो ज़्यादा लगेगी। और पानी डाल देंगे 2 टेबल स्पून और पानी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी हमें इसलिए डालना है कि जो मसाले हैं वो अच्छे से बैंगन में मिक्स हो जाए, ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस थोड़े से पानी में। और बस 5 मिनट के लिए देखिए इस तरह से पका लेंगे तो बहुत ही टेस्टी aloo baigan fry बनकर तैयार है। इसमें लास्ट में हम कोतमीर ऐड करेंगे। इसे भी रोटी के साथ में सर्व कीजिए, बहुत ही टेस्टी ये तैयार होते हैं आलू बैंगन की रेसिपी।
तो अब फोर्थ रेसिपी की बारी है, जो है खीमा। हैदराबाद का मशहूर नाश्ते का खीमा है ये। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए कुकर में मैंने हाफ कप Oil गरम किया है। इसमें दो मीडियम साइज़ की Onion को हमने अच्छे से फ्राई कर लेना है। अब देखिए Onion का कलर थोड़ा सा चेंज हो रहा है तो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टू टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट और इसको अच्छे से भून लेंगे। साथ में ऐड करेंगे हल्दी पाउडर, नमक टेस्ट के हिसाब से और Red chilli powder two teaspoon और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे 400 ग्राम खीमा और इसको अच्छे से भून लेंगे। खीमे को हमेशा भूनना ज़रूरी होता है, नहीं तो खीमा जो है अपना एक हमक सी, एक स्मेल सी आने लगती है। तो इस तरह से आप इसको हाई फ्लेम पर भून लीजिए जब तक कि इसका इस तरह से कलर नहीं चेंज होता। इस तरह से आप बनाएंगे तो खीमे में से बिल्कुल बो नहीं आएगी। अब देखिए चेंज हो गया है खीमे का कलर। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो एक कप पानी ऐड करेंगे और कुकर का लीड लगा देंगे। तो जैसे मैंने कहा ये भी रेसिपी बस 10 से 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाती है। इसको भी हम रोटी के साथ में सर्व करेंगे। तो प्रेशर कुकर का लिड लगा दीजिए और प्रेशर लगा दीजिए इसको, और प्रेशर रिलीज़ होने के बाद में इसको खोल के देख लेंगे। अब हाई फ्लेम पर इसको हमने भूनना है। अब हाई फ्लेम पर हम इसकी प्याज और और खीमे को अच्छे से भून लेंगे और ये सारा पानी ड्राई कर लेंगे। लास्ट में हम तीन हरी मिर्ची ऐड करेंगे। तो बहुत ही मज़ेदार खीमा बनकर तैयार है। अब स्टोव की फ्लेम लो कर दीजिए, बस पाँच मिनट के लिए इसे दम पे इस तरह से पका लीजिए। अब ये खीमा बिल्कुल बनकर तैयार है। इसको अब हम सर्व कर देंगे थोड़ा सा कोतमीर डाल के। तो बहुत ही मज़ेदार खीमे की रेसिपी बनकर तैयार है, जिसको आप खिचड़ी खट्टे के साथ में और रोटी तो दोनों के साथ में सर्व कर सकते हैं। तो अब हम चौथी रेसिपी बना लेंगे हफ्ते की, जो है khichdi khatta, हैदराबादियों का फेवरेट नाश्ता khichdi khatta. तो चलिए ये भी बिल्कुल 10 से 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाएगी। सबसे पहले हम खिचड़ी बना लेंगे। इसके लिए मैंने पॉट में हाफ कप Oil गरम किया है। इसमें ऐड करेंगे एक बड़े साइज़ की प्याज और इस प्याज को अच्छे से हमने फ्राई कर लेते जाना है। साथ में हम इसमें गरम मसाले ऐड करेंगे। तो तीन इलायची है, दो लौंग है, क्वार्टर टी स्पून शाहजीरा है और हाफ इंच की सिनेमन स्टिक है। और अच्छे से ये डाल के हमने फ्राई कर लेना है इसको मसालों के साथ में प्याज को, और तीन हरी मिर्ची ऐड करेंगे। अब देखिए प्याज़ों का कलर चेंज हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे टू टीस्पून भर के जिंजर गार्लिक का पेस्ट और इसको अच्छे से भून लेंगे। साथ में ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर और नमक, टेस्ट के हिसाब से अपने नमक डाल दीजिए इसमें। और अच्छे से अब हमारा बघार तैयार है तो उसमें पानी डालेंगे, सॉरी कोरिएंडर लीफ और मिंट लीफ ऐड करेंगे, कोतमीर पुदीना, और अच्छे से भून लेंगे बघार में। अब हम इसमें ऐड करेंगे पानी। अच्छे से भुनने के बाद में तो दाल और चावल मिला के दो कप पानी राइस है मेरे पास में, तो तीन से थोड़ा सा पानी, हम तीन कप से थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालेंगे।
और अब हाई फ्लेम पर हमने इसको पका लेना है जब तक कि इसमें बॉईल नहीं आता। जैसे जैसे ही ये बॉईल आ जाएगा हम इसमें ऐड करेंगे चावल और दाल। तो चावल और दाल मैंने इस तरह से ली है कि 300 ग्राम चावल है और 200 ग्राम दाल, जो कि दो कप होता है मेरे पास में। ये हम इसमें ऐड करेंगे और हाई फ्लेम पर पका लेंगे जब तक कि ये राइस 90 परसेंट तक पक नहीं जाते। देखिए इस तरह से एक दो बार हम इसको बीच में से खोलकर हिला लेंगे तो राइस अच्छे से पक जाएंगे। तो जैसे मैंने कहा ये भी बिल्कुल रेसिपी जल्दी बनकर तैयार होने वाली है और बच्चों को सुबह सुबह बहुत पसंद आती है khichdi khatta. तो देखिए सारा पानी अब अब्जॉर्ब हो चुका है और चावल और दाल अच्छे से पक गए हैं। अब स्टोव की फ्लेम लो कर दीजिए और लो करके ढक के इसको हम दम दे देंगे। बस पाँच से सात मिनट में ही ये खिचड़ी तैयार हो जाएगी। जब तक खिचड़ी तैयार होती है हम खट्टा बना लेंगे। खट्टा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे फली भून ली है सौ ग्राम, पाँच से छः हरी मिर्ची है इसे भी मैंने भून लिया है और लहसुन की कलियाँ हैं पाँच से छः, इसे भी मैंने अच्छे से भून लिया है। ड्राई रोस्ट करना है बस। और अब हम इसको ग्राइंडर के जार में ऐड कर देंगे। इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर क्योंकि हमें वाइट चाहिए खट्टे का कलर, और थोड़ा सा नमक, और इसका बिल्कुल फाइन सा हम इसको पेस्ट बना लेंगे। तो पेस्ट तैयार है। अब यहाँ पे हम खट्टा निकालेंगे। तो हैंडफुल मैंने इमली भिगा ली थी, इसका हम खट्टा निकाल लेंगे इस तरह से। और खट्टे में जो हमने मसाला पीस के रखा था वो ऐड करके अच्छे से मिक्स कर देंगे। खट्टा तैयार है तो अब हम इसका बघार तैयार करेंगे। और खट्टे की कंसिस्टेंसी आप अपने टेस्ट के हिसाब से गाढ़ी या पतली रख सकते हैं। हम इसमें थोड़ा सा कोथमीर, पुदीना और प्याज ऐड करेंगे। अब बघार लेंगे इसको। तो मैंने हाफ कप Oil गरम किया है, इसमें ऐड करेंगे एक टीस्पून ज़ीरा और थोड़ा सा करी लीफ और अच्छे से बघार को क्रैकल कर लेंगे। अब बघार खट्टे पे ऐड कर देंगे और सर्व कर देंगे गर्मा गर्म टेस्टी khichdi khatta. इसके साथ में मैंने बॉयल्ड एग भी सर्व किया है। चाहे तो आप इसके साथ खीमा बना सकते हैं, जो मैंने पहले रेसिपी शेयर कर दी है वो वाली। तो चलिए अब सर्व कर देंगे गर्मा गर्म खिचड़ी और खट्टे को। तो khichdi खट्टे की रेसिपी भी तैयार है। अब हम बना लेंगे हैदराबाद का मशहूर और बिल्कुल जल्दी बनकर तैयार होने वाला खागीना, यानी कि अंडे और प्याज का सालन। तो खागीना बनाने के लिए मैंने यहाँ पे हाफ कप Oil गरम किया है। इसमें ऐड करेंगे थ्री मीडियम साइज़ की Onion. जितने अंडे हैं उतनी ही आपने प्याज लेनी है। अब इसको हमने अच्छे से फ्राई कर लेना है और प्याज को मैंने थिनली स्लाइस किया है लेंथ वाइज। अब हमने इसको अच्छे से फ्राई करना है। प्याज जैसे ही फ्राई होगी आपका खागीना जल्दी से बन जाएगा। इसमें ऐड करेंगे हरी मिर्ची और इसको अच्छे से भून लेंगे हरी मिर्ची को। वन टीस्पून है ये बारीक कटी हुई, आप चाहें तो इसको साबित भी डाल दें। देखिए अंडे निकाल के पहले ही मैंने चेक कर लिए हैं क्योंकि कभी कभी अंडे ख़राब आते हैं। अब देखिए प्याज का कलर बिल्कुल चेंज हो गया तो मैंने इसमें one teaspoon ginger garlic paste डाल के भून लिया। इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के हिसाब से नमक और अच्छे से मिक्स करेंगे। वन थर्ड टी स्पून हल्दी पाउडर और two teaspoon red chilli powder add करेंगे।
और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बिल्कुल टू टीस्पून हम इसमें पानी ऐड करेंगे ताकि ये मसाले जले नहीं। और अब हाई फ्लेम कर देंगे स्टोव की ताकि ये मसाला अच्छे से पक जाए। और जैसे ही ये पानी हमारा ड्राई होने लगेगा हम इसमें ये अंडे ऐड करेंगे। अंडों को अच्छे से फेंट लेंगे और अब ऐड कर देंगे। अंडे डालते वक्त स्टोव की फ्लेम हाई रखें और डालने के बाद में आपने लो कर देनी है। डालते वक्त हाई रखिए और फैला के डाल दें। और डाल के आपने इसको हिलाना नहीं है वरना अंडे में से स्मेल आने लगती है। अब देखिए हल्के हाथ से हम इसको इस तरह से करेंगे ताकि ये जो अंडा है वो सारी तरफ फैल जाए अच्छे से और पक जाए। और जैसे मैंने कहा खागीना भी बहुत जल्दी बनकर तैयार होने वाली रेसिपी है। तो छोड़ दें इसको अंडे को हम थोड़ी देर के लिए ढक के ताकि ये अच्छे से पक जाए। अब देखिए अंडा जो है अच्छे से पक गया है। बस तीन से चार मिनट ही लगते हैं इसको पकने के लिए। और पाँच मिनट के लिए इसे हम भून लेंगे और उसमें लास्ट में कोतमीर ऐड करके इसको भी हम रोटी के साथ में सर्व करेंगे। तो बहुत ही मज़ेदार नाश्ता बनकर तैयार है खागीना। अब हम दूसरी रेसिपी बना लेंगे जो है खड़ी दाल, यानी मसूर की और मेथी की भाजी की दाल। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने हाफ कप Oil गरम कर लिया है। इसमें ऐड करेंगे एक Onion और इसको अच्छे से भून लेंगे Onion को। और देखिए प्याज को मैंने मोटा मोटा सा रखा है ताकि ये खाने में बहुत अच्छी लगती है इस तरह से। और पाँच छः हरी मिर्ची इस तरह से लेंथ वाइज मैंने कट करके ऐड कर दी है। अब देखिए प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो गया है तो हम इसमें ऐड करेंगे one teaspoon ginger garlic paste और इसको डाल के अच्छे से अब हम भून लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे नमक टेस्ट के हिसाब से और अच्छे से मिक्स कर देंगे। हल्दी पाउडर ऐड करेंगे हाफ टी स्पून, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Two teaspoon red chilli powder, अच्छे से इसको भी मिक्स करके फ्राई कर लेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे मसूर की दाल। मसूर की दाल को बस धो के रखना है, भिगाइए मत, धो के रख देंगे इसको। तो इस ये ऐड कर देंगे। ये 200 ग्राम मसूर की दाल है। अब इसमें पानी डाल देंगे। तो मसूर की दाल जितनी है उससे डेढ़ हिस्सा पानी डाल देना है और अच्छे से अब इसको मिक्स करके हाई हाई फ्लेम पर पका लेंगे। तो बस पाँच से सात मिनट में ही ये दाल गल के तैयार हो जाएगी। तो ढक देंगे इसको। और देखिए अब ढक्कन खोलकर मैंने लिड खोलकर देख लिया है तो जो दाल है वो अच्छे से पक गई है। अब हम इसमें ऐड करेंगे, ये देखिए दाल अच्छे से पक गई है। तो अब हम इसमें मेथी की भाजी ऐड करेंगे। तो तीन बंच बड़े मेथी की भाजी के कट्टे हैं, इसे मैंने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया था, इसका पानी निकाल लिया है। अब इसको बारीक कट करके हम इसमें ऐड कर देंगे। अब भाजी की दाल के हमने बस तीन से चार मिनट के लिए पकाना है क्योंकि बहुत ही फ़ायदेमंद होती है मेथी की भाजी हेल्थ के लिए। तो इसको बहुत ज़्यादा देर तक आप पकाएं नहीं, बस इसका हल्का सा कलर चेंज हो जाए तो हम इसको सर्व कर देंगे।
तो इसको भी, ये रेसिपी को भी हम रोटी के साथ में सर्व करेंगे। खड़ी दाल रोटी के साथ में बहुत अच्छी लगती है Hyderabadi खड़ी दाल। देखिए कितनी जल्दी बनकर ये सालन तैयार हो गया है। लास्ट में हम इसमें कोतमीर ऐड करेंगे और सर्व कर देंगे। तो बहुत ही मज़ेदार खड़ी दाल बनकर तैयार है। उम्मीद करती हूँ सारे breakfast recipes आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। रेसिपीज़ अच्छी लगी तो इस वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने ऐसे फैमिली और फ्रेंड्स से जिनको इनकी ज़रूरत है, और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Pure Cooking को ऐसी यूज़फुल वीडियोज़ के लिए। Thanks for watching.